मैंने अगर CM1 में बहुत जन पूछता है मेरे से, सर rank लाने का स्ट्रेटेजी क्या है? कुछ नहीं है, कुछ भी नहीं है। पता है अभी कल वाला क्लास जो कराएंगे ना, माने ये वीक का जो क्लास है इसमें कंटिजेंसीज का basics कराएंगे। तुम लोग को पहले कराए सर्टेन कैश फ्लोज का basics. तुम लोग का सबसे पहले देखो, एक जो non-maths का बच्चा है फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, तो जो non-maths का बच्चा है वो सबसे पहले क्या करेगा, वो सबसे पहले मैथ्स का क्लास देखेगा। वो आपका क्यू फोरम पे स्टडी मटेरियल वाले सेक्शन में इंपॉर्टेंट वीडियो लिंक्स के अंदर दिया हुआ है। फिर उसके बाद वो देखेगा CM1 में तो स्टैट्स भी है थोड़ा बहुत, तो स्टैटिस्टिक्स का basics, प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन तक का सीरीज, प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन दरकार नहीं है, रैंडम वेरिएबल तक का पूरा हमने यूट्यूब पे डाल रखा है, ठीक है। तो वो पहले ये दोनों देखेगा, फिर अस्त्र चलाना सीखेगा, कैलकुलेटर, उस पर कैलकुलेटर का वीडियोज है, ठीक है। और तुम लोग देखेगा टाइपिंग का बहुत सारा वीडियोज ऑलरेडी हम लोग डाल रखे हैं, वो ओपन है सबके लिए, ठीक है। तो ये जो बेसिक चीज है ये पहले कर लेगा फटाफट फटाफट। अब तुम लोग देखेगा कि Excel पे आते हैं, तो Excel का basics वीडियोस भी तुमको प्लेयर पे दिया है। Excel में शिवांगी मैम का भी है और अभी अदिति मैम भी करा रही है, ऐसे करके Excel का भी बेसिक बहुत सारे वीडियोस है। अब आते Paper A पे, तो Paper A में ये वाला वीक का जो पूरा क्लास होगा इसमें हम लोग बुकलेट 7 बनाएंगे। Booklet 7 basically that is contingencies basics, उसमें तुम्हारा 60 क्वेश्चंस है, तो सारा क्वेश्चन सपाट भाव से हम लोग बनाएंगे और फिर उसके बाद इंस्टीट्यूट का मैट का भी क्वेश्चन बनाएंगे। तो बेसिकली ये अगर कोई करता है, मतलब बुकलेट 2 और बुकलेट 7, इसको 10 बार बना लिया ना, तो आगे का सब में देखना दो क्लास, मैंने अगर मैं चाहूं, मैंने अगर मैं चाहूं तो ये वीक के बाद मैं 15 क्लास में सब करा सकता हूं। मैंने 15 क्लास और 4 hours and everything will be done in Paper A. So वो बुकलेट 2 और बुकलेट 7 इसको 10 बार बनाना है। मैंने जितना बार कभी भी लगे कि हाँ भाई मेरे को फ्रिक्शन आ रहा है, बुकलेट 2 बनाओ और बुकलेट 7 बनाओ, बुकलेट 2 बनाओ, बुकलेट 7 बनाओ। ये क्वेश्चन जो है उसमें 40 क्वेश्चन है, इसमें 60 क्वेश्चन है, और इंस्टीट्यूट का मैट मिलाएगा तो टोटल लगभग 150 क्वेश्चन। तो ये जो 150 क्वेश्चन है इसको जितना बार प्रैक्टिस करेगा ना, हर बार लगेगा हाँ मेरे को कुछ नया समझ में आ रहा है। जो कॉपी में जो नोट्स है, ये वाला जो है कंटिजेंसीज basics तक का जो है, ये जो अच्छे से कर लिया, इसीलिए आपके पढ़ाने का पैटर्न मैंने चेंज कर दिया। पहले जो basics है, बिल्डिंग ब्लॉक्स जो हो रहा है, पहले ये सब सब एकदम अच्छा से कोई कर लिया ना, फिर उसका उसको लब मेरे को नहीं लगता कि इससे आएगा टोटल में तो समझो 20 नंबर का ही आएगा, क्योंकि पेपर बी में भी इससे बहुत ज्यादा कुछ एक्सपेक्टेड नहीं है, Paper A में भी टोटल में 20 नंबर का ही आता है, 20 से 22 नंबर का ही आता है, बट ये नहीं करेगा ना तो आगे वाला हो नहीं पाएगा। तो ये ही सक्सेस मंत्र है। मतलब CM1 अगर किसी को भी क्लियर करना है फर्स्ट अटेम्प्ट में, माने वो चाहेगा ना हे भगवान मेरे को फेल कर दे तो भी फेल नहीं होगा बच्चा। माने कुछ भी हो जाए, तुम चाहो भगवान से कि भगवान हमको फेल कर दीजिए, फेल नहीं कर पाएगा, तुम हो ही नहीं पाएगा फेल। समझ गया? ये जो हम लोग जो क्लास में जो करा देते हैं ना, इसका कुछ भी आ जाए, कैसा भी पेपर आ जाए, वो बच्चा फेल नहीं कर सकता। हो सकता है उसका नंबर थोड़ा बहुत ऊपर नीचे आए depending on the paper difficulty. हो सकता है पेपर बहुत ज्यादा चैलेंजिंग आ गया, तुम्हारा स्कोर 85 की जगह 65 पे आके रुक गया, बट तुम फेल नहीं होगा। ये हम तुमको लिख के दे सकते हैं, हम साइन भी कर सकते हैं उस पर।
ठीक है कि सर हम आपका सारा क्लास कर लिए, ये पूरा मेरे को समझता है, सारा बुकलेट बना लिए, इंस्टीट्यूट का मैट बना लिए, पास्ट पेपर भी हम लोग करा दिए वीडियो में, तुम्हारा एक्स असाइनमेंट, वाई असाइनमेंट, और बच्चा क्या, और बच्चा करेगा क्या? और तो वो वो चाह के भी बच्चा वो फेल नहीं हो सकता है। Problem is not in the initial papers, problem is maintaining that consistency. That is why you see very low number of people they reach to the thirteenth, fourteenth, they not that strong in their mind. ठीक है ना? If you take, if you someone follows cricket, so दस साल पहले जो टीम में था, आज कितना लोग टीम में है पहले ये देखो। जो दस साल पहले टीम में था, आज कितना लोग टीम में है? थ्री, तीन जन, जडेजा है, कोहली और शर्मा, बस समझ गया ना? तो ये चीज जो समझ गया ना, स्टिक करना पड़ेगा तुम लोग को पांच साल, ठीक है ना? पांच साल के बाद वंस यू क्वालिफाई, तब फिर तुमको उसका बेनिफिट समझ में आएगा, समझ गए? ये ये चैलेंजिंग है। आया गया तो बहुत लोग, लगभग मेरे को लगता है सौ बार चेंज हुआ होगा। आज तुम तीन तीन फॉर्मेट है क्रिकेट का, तुम देखो सौ बार नया प्लेयर आया गया होगा, मतलब हर दो साल में मेरे को लगता है इतना चेंज होता है आज के दिन पर, हर दो दो महीना में टीम चेंज होता है। तो वो चीज है।